हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल निटिंग लेसंस बाई शिवानी जिसकी आज की वीडियो में हम ये सिंगल कलर का डिजाइन बनाना सीखेंगे बहुत आसान है ये डिजाइन बनाने में बहुत ही सुंदर लगता है और यहाँ पर हमने इसके लिए फंदे लेने हैं फोर के मल्टिपल में प्लस थ्री करके आप अपने वूलन प्रजेक्टिक एकोडिंग फंदे सलाई में ले लीजिए जो सलाईयों का यह डिजाइन है जिसकी फस्ट रो राइट साइड से बनेगी और सेकंड रो रॉंग साइड से बॉर्डर के बाद की फस्ट रो हम यहाँ पर बना रहे हैं देखे पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे इसके बाद धागा अपनी साइड लाएंगे और एक फंदे को उल्टा बुनेंगे अब यहाँ से हमारा जो डिजाइन है वो रिपीट शुरू होगा देखे यह हमने धागा पीछे किया एक बार धागा पीछे करने के बाद हम एक बार और गुमा कर इसको पीछे करेंगे देखे यह एक लूप बना लिया हमने सराई के उपर अगले तीन फंदो को हमने एक साथ सलाई पे लेना है और पीछे की तरफ से सीधा बुनना है देखे हमने इसको सीधा बुना इसके बाद देखे हम तीनों फंदो को सलाई पे से नहीं उतारेंगे अभी एक बार फिर से हमने इसको सलाई पे लेना है लेकिन दो फंदो को स्टार्टिंग के दो फंदो को पीछे की तरफ से लेंगे पहले हमने तीन लिये थे अब देखिए एक को हमने छोड़ दिया है और दो फंदों को लिया है इनको हम फिर से इसी तरह से सीधा बुनेंगे और फिर आप तीनों फंदों को उतार देंगे धागा अपने साइड लाएंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे अब देखिए जहां से रिपीट हमना रहा स्टार्ट हुआ था वहीं से हमें इसको दुबारा से बार बार बनाना है पूरी सलाई में धागा पीछे करेंगे एक बार और गुमाएंगे पीछे करेंगे तीन फंदों को एक साथ लेंगे सलाई के उपर और तीनों को सीधा बुन देंगे पीछे की साइड से इसके बाद सलाई में से नहीं उतारेंगे दो फंदों को लेंगे और फिर से इने सीधा बुन देंगे धागा अपनी साइड लाएंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे ये चार फंद हमने बुन लिए फिर से रिपीट स्टार्ट करेंगे धागा पीछे ले गए एक बार और गुमा कर पीछे ले गए तीन फंदों को सलाई पे लिया और तीनों फंदों को हम सीधा बुन लेंगे पीछे की तरफ से उसके बाद तीन में से एक फंदा लास्ट वाला हम छोड़ देंगे दो फंदों को सलाई पे लेंगे इनको भी पीछे की तरफ से हमने बुनना है देखे दागा अपनी साइट लाएंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे ये चार फंदों का जो रिपीट है ये बार-बार पूरी सलाई में चलता रहेगा जितने भी फंदे आपने सलाई पे लिए हैं देखे दागा पीछे ले गए एक बार और घुमा कर पीछे ले गए तीन फंदों को देखे हमने सलाई पे लिया इनको सीधा बुनेंगे इसके बाद अगले दो फंदों को लेंगे इनको भी पीछे की तरफ से सीधा बुन देंगे दागा अपनी साइड लाएंगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे चलिए इस फर्स ट्रो को इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करते हैं दागा गुमाएंगे देखिए राइट साइड रो वन कंप्लीट हो गई है अब रॉंग साइड में आ जाते हैं रो टू के लिए यहां पर पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे यह एक्स्ट्रा फंदा है रिबिट स्टार्ट होगा इस फंदे से धागा पीछे ले जाएंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे यह फंदा वो फंदा है जिसको हम पिछली सलाई में उल्टा बुन रहे थे देखिए इसको हमने सीधा बुनना इसके बाद धागा अपनी साइड लाएंगे एक बार और धागा घुमाएंगे देखिए इससे उसके बाद अगले तीन फंदों को हमने सलाई पे लेना है और इन्हें उल्टा बुनना है देखिए तीनों को हमने उल्टा गुना जिस तरह से हमने राइट साइड में किया था वही काम यहां पर करेंगे पहले तीनों को उल्टा गुनेंगे फिर उसके बाद फिर से सलाई को एंटर करेंगे और दो फंदों को उल्टा गुनेंगे देखिए इस तरह से दागा पीछे ले जाएंगे एक फंदा सीधा दागा हमारी साइड लाएंगे एक पार और गुमाएंगे और उसके बाद अगले तीन फंदों को सलाई पे लेंगे उल्टा बुनेंगे अभी हमें इन तीनों फंदों को सलाई पे से नहीं उतारना है अगले दों फंदों को हमने फिर से उल्टा बुनना है इस तरह से दागा पीछे एक फंदा सीधा तीनों फंदों को सलाई पे लेंगे उल्टा बुनेंगे अब दो फंदों को लेंगे और इनको भी उल्टा बुनेंगे ये तीन फंदों का हम यूज़ कर रहे हैं हमारे तीन के तीन फंदे हमारे सलाई में आ जाते हैं कैसे देखे जो हम धागा अपने साइड लाएंगे अब देखे धागा अपने साइड लाएंगे इसके बाद जो हम ये धागा गुमाएंगे ये हमारा पहला फंदा बन जाएग इसके बाद ये जो हम 3 फंद्धे सलाई पहें लेंगे प्रिशत को हमने एक बार बुना ये हमारा दूसरा फंद्धा बन गया आप दो फंदोंको लेंगे सलाई पहें इनको बुनेंगे यह तूसरा देखिए डिजाइन की हमारी दोनों सलाईया बन गई है और अब यह डिजाइन हमारा इस तरह से दिख रहा है बहुत संदर लगता है डिजाइन अगर आप इसे पूरे स्वेटर पर अपलाई करें कैसा लगा है डिजाइन कमेंट में जरूर बताईएगा अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा थेंक यू